नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिन शुरुआत, नया दिन नए सवेरा। आज 25 अप्रैल है और फैमिली पैकेज के छूट का आज अंतिम दिवस है। था तो पहले, लेकिन 10 दिन बढ़ाया था मैंने, और अब जितना आप लोगों का प्यार हमें मिलना था आज तक आपको मिला है। कल से इस छूट का लाभ समाप्त हो जाएगा, फिर जैसे पहले चलता था 3500 में एक कुंडली, वही चलता रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग की और ज्योतिष दिशा की। पूरे दिन का हाल बताएंगे, पूरा दिन आपका कैसा बीतेगा, किस तरह से पूरे दिन को बेहतर करने के लिए प्रयास किया जा सकता है, क्या ऐसा उपाय आज के लिए आप मुकर्रर करें, निर्धारित करें जिससे आपके जीवन की शुभता और ज़्यादा बेहतर तरीके से चलती रहे। शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। वैशाख माह शुक्ल पक्ष द्वितीया तिथि ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक सुबह, इसके बाद तृतीया तिथि। आज परशुराम जयंती है और आप सबको परशुराम जयंती की शुभकामनाएं। चंद्रमा वृषभ राशि में, नक्षत्र कृतिका रहेगा, योग रहेगा आज का सौभाग्य। तदनुसार दिनांक 25 अप्रैल दिन शनिवार। शनिवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, सुबह 9 बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में नए और शुभ काम बिल्कुल नहीं किए जाते। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह छः बजे से सात बजकर तीस मिनट तक। जो चाहे प्रत्येक कार्य आप कर सकते हैं, काम आपके बनते चले जाते हैं। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के राशिफल की और मेष से लेकर के मीन तक के लिए बताते हैं कि पूरा दिन आपका आज का कैसा बीतेगा। आरंभ करते हैं आज की भविष्य वाणी। सबसे पहले मेष राशि। दिन थोड़ा सा ठहरा सा रहेगा। आज मन में कुछ बेचैनी रहेगी, पढ़ने में मन नहीं लगेगा, लेकिन दिन को बेहतर करने का प्रयास आपका सफल हो सकता है। आज का दिन आर्थिक स्थिति को मजबूत करने का है। धन के मामले में दिन बहुत अच्छा रहेगा। हर प्रकार से परेशानियों का अंत होगा। लाभ के बड़े अवसर बनेंगे। आज हर प्रकार की शुभता मिलेगी, रुके धन की प्राप्ति रहेगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए थोड़ा समय प्रतिकूल रहेगा। बॉस के साथ विवाद हो सकता है।
लेकिन दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पति पत्नी के बीच किसी भी तरह का दोष और परेशानी नहीं दिखाई देती। पति पत्नी के साथ हर मुश्किल आसान होगी। आज लव लाइफ बेहतर रहेगा। आज लाभ के बड़े अवसरों की प्राप्ति होगी। लव लाइफ में आज शादी की चर्चा कर सकते हैं, रुके कार्य आपके बन जाएंगे। आज स्वास्थ्य के मामले में आंख की दिक्कत और छाती में दर्द की शिकायत रहेगी। प्रयोग के तौर पर आज भगवान भोलेनाथ का ध्यान करिएगा। दोनों हाथों को जोड़कर ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। क्या नहीं करना है आज? गुस्से में कोई शब्द नहीं बोलना है। ईर्ष्या और गुस्सा साइड कर दीजिए, जिंदगी बहुत प्यारी है। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी थ्री, तिरसठ। आज का दिन वृषभ राशि वालों के लिए क्या करना चाहिए, कैसा बीतेगा? दिनांक 25 अप्रैल दिन शनिवार वृषभ वालों के लिए सौगात मिलेगा, परेशानी दूर, किसी तरह की चिंता तनाव की आवश्यकता नहीं है। आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। आज पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ नुकसान हो सकते हैं। बिजनेस में आज कुछ परेशानियां दिखाई देती हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज अचानक से कुछ परेशानी आ सकती है, पैसा कहीं फंस सकता है। आज दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के मध्य टकराव खत्म होगा, संतान का सुख मिलेगा, कोई मित्र बहुत करीब से मदद कर जाएगा। लव लाइफ थोड़ा सा टफ रहेगा, यहाँ पर आपके विवाद की स्थिति दिखाई देती है। आज वृषभ वालों को धैर्य का साथ देना चाहिए, अकेला फील मत करिएगा। लव लाइफ के बाद स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन की शिकायत, आंखों की समस्या और छाती में दर्द की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज कुछ मत करिए, अपने हाथों से कुछ पौधों को जल दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी बड़े बुजुर्ग को कोई जवाब नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए आज का दिन बादामी, भाग्य प्रतिशत 51। भैया मिथुन राशि, दिन अच्छा है, काम जो रुका हुआ था वो बनने लग जाएगा। आज मिथुन राशि वालों को किसी तरह के तनाव की स्थिति नहीं है, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं। आर्थिक स्थिति थोड़ी सी डामाडोल होगी। दाम्पत्य जीवन सदा सुमंगलदायक रहेगा। आज विवाद खत्म हो रहा है। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी बहुत परेशानी हो सकती है। हेल्थ को लेकर के अपने आप पर सावधानी बरतने की आवश्यकता है। बिल्कुल तनाव ना करिएगा, अन्यथा कुछ मुश्किलें दिखाई देती हैं। आज का दिन मिथुन राशि वालों के लिए कुछ परेशानी भरा हो सकता है लव लाइफ में।
किसी का हस्तक्षेप परेशान करेगा। उपाय के तौर पर आज मिथुन राशि वालों को किसी गौ माता को कुछ खाने के लिए दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? ज़्यादा किसी के साथ करीबी रिश्ता नहीं जोड़ना है। शुभ रंग आपके लिए आज का दिन नीला, भाग्य प्रतिशत 61। कर्क राशि, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। शिक्षा क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे। शिक्षा क्षेत्र में कुछ विशेष सकारात्मकता मिलेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से शुभ अवसर की प्राप्ति होगी। आज लाभ जरूर होगा। कोई बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ लगेगा। स्वास्थ्य के मामले में परेशानियां दूर हो रही हैं। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। पति पत्नी के बीच आज परिस्थितियां एकदम से अनुकूल हो रही हैं। बड़े अवसरों की प्राप्ति होगी। शुभता जरूर मिलेगी। आज किसी मित्र का सानिध्य मिल रहा है और कुछ बहुत सकारात्मक हो रहा है। लव लाइफ बेहतर है। आज शादी की चर्चा कर सकते हैं। दिन बेहतर बीतेगा। अपनी गलती मानने से आज रिश्ता बहुत प्रगाढ़ हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ, शुगर थोड़ा सा बढ़ सकता है। उपाय क्या करना है कर्क वालों को आज? आज किसी जरूरतमंद को सब्जी दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? झूठ नहीं बोलना। स्लेटी रंग शुभ है। छियासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। भैया सिंह राशि, दिन अच्छा है। क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। पढ़ाई अच्छी कर लेंगे आज। घर परिवार में खुशहाली का वातावरण रहेगा। घर परिवार के साथ आज बंधे रहेंगे। आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं। तनाव खत्म हो रहा है। शुभता आपको जरूर मिल रही है। स्वास्थ्य के मामले में आज बेहतर रहेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। आज कोई मित्र कार्य क्षेत्र में मददगार साबित होगा। आज गवर्नमेंट सेक्टर वालों को कुछ विशेष लाभ हो सकता है। पति पत्नी के बीच तनाव कम होगा। संतान सुख की आज वृद्धि दिखाई देती है। लव लाइफ में कोई मित्र आज सेंध लगा सकता है। एक दूसरे के प्रति अविश्वास आज आपके प्रेम जीवन को दीमक की तरह काट सकता है, खा सकता है, चाट सकता है। आज शक ना आने दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट की समस्या बढ़ सकती है। शुगर पेशेंट थे तो आज सावधान रहिएगा। थोड़ा सा अपना ख्याल रख लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज और क्या करना है? आज किसी ज़रूरतमंद को खाना खिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? क्रोध में, आवेश में कोई फैसला मत ले लीजिएगा। शुभ रंग सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत 58। बात करते हैं कन्या राशि की। 25 अप्रैल कन्या राशि, दिन शनिवार, शुभ सोचेंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत और दुराव नहीं आएगा। शिक्षा क्षेत्र में कुछ बड़ा करने का मौका मिलेगा। परेशानियां दूर हो रही हैं। लाभ के अवसर रहेंगे। आज मुद्दतों बाद कुछ बेहतर होगा।
कार्यक्षेत्र के मामले में वाहन और धन सुख दोनों आज दिखाई देता है। आज कोई दोस्त बहुत करीब से मददगार साबित होगा, शुभता मिल जाएगी। आज स्वास्थ्य के मामले में परेशान रह सकते हैं। आज दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच कुछ तनाव और टकराव दिखाई देता है। मित्रों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम आज ना बनाएं तो बेहतर रहेगा। परिवार के साथ समय बिताइए और बच्चों पर फोकस कर दीजिएगा। पति पत्नी के बीच मुश्किलें अपने आप दूर हो जाएंगी। आज का दिन लव लाइफ के मामले में नए सौगात वाला है। प्रेमी प्रेमिका के बीच किसी तरह का कोई झगड़ा लड़ाई नहीं दिखाई देता है। सकारात्मक ऊर्जा रहेगी और हर प्रकार से आप बेहतर सोचेंगे। आज का दिन स्वास्थ्य के मामले में कुछ अच्छा सौगात ले आ रहा है और यह आपको बहुत ऊंचाई तक लेकर जाएगा। बात कर लेते हैं अब कन्या राशि वालों के लिए लव लाइफ की। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ रही हैं आज। प्रेमी प्रेमिका के बीच किसी अन्य का प्रवेश कुछ मुश्किल पैदा करेगा। प्रेमी प्रेमिका के साथ तनाव पैदा हो सकता है। आप पर भरोसा बढ़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज लाभ के अवसर बनेंगे। दवाओं का सेवन जारी रहेगा। आज जुकाम, बुखार, खांसी परेशान कर सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज के दिन भगवान श्री गणेश को ध्यान में करके ओम गं गणपतये नमः मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? आज कन्या राशि वालों को ब्लैक कलर नहीं पहनना है। हरा रंग शुभ है। पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, दिन अच्छा है, क्रोध से बाहर निकलेंगे, कुछ बड़े अवसरों की प्राप्ति होगी, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, परेशानियों का अंत होगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे। आज का दिन आर्थिक स्थिति को मजबूती देता है, रुके धन की प्राप्ति होगी, अकस्मात धन की प्राप्ति की संभावनाएं बनती हैं। तुला राशि वालों के लिए कुछ बड़े अवसर मिलेंगे। आज परेशानी दूर हो रही है। तुला पर आज ईश्वरीय कृपा रहेगी, दाम्पत्य जीवन आज सकारात्मक रहेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए कुछ स्थिति ऐसी भी आ सकती है जो आप पर भारी पड़े, जैसे पुरानी समस्या एकदम से सामने आ जाएगी और यही आपके लिए मुश्किल पैदा करेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज सावधान रहिएगा, दवाओं का सही समय पर सेवन करिएगा जिससे किसी प्रकार की चिंता ना हो। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने की वस्तु उपहार स्वरूप दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के बातों पर भरोसा नहीं करना। बैंगनी रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। बात कर लेते हैं अब धनु राशि की।
माफ कीजिएगा, वृश्चिक राशि की बात करते हैं। वृश्चिक वालों के लिए आज किसी तरह से भी शिक्षा क्षेत्र में बहुत ऊंचाई छूने का समय है। शिक्षा क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत और परेशानी नहीं आएगी। परिस्थितियां आपके पक्ष में है। शिक्षा क्षेत्र में कुछ बड़ी उपलब्धि मिल सकती है। शिक्षा क्षेत्र में धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। बिजनेस के मामले में बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता है। परेशान हो सकते हैं, लेकिन सावधान रहेंगे तो किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। तुला राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन व्यापारिक दृष्टिकोण से, आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत सकारात्मक है। आपके साथ कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है और यह आपके लिए एक बड़ी स्थिति पैदा करेगा, बड़ी सकारात्मक स्थिति पैदा करेगा। आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच तनाव खत्म हो रहा है, शुभता की वृद्धि हो रही है। स्वास्थ्य के मामले में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ में भी आज बाहर ही बाहर है। कुछ परेशानियां थीं वो बिल्कुल दूर हो रही हैं और अब उनके भी मन में सकारात्मकता आ रही है और यह एक बहुत अच्छी शुरुआत है। लाभ के अवसर रहेंगे। स्वास्थ्य पर थोड़ा सा पेट और छाती में दर्द आदि की शिकायत रहेगी। उपाय के तौर पर आज वृश्चिक राशि वालों को सफ़ेद रंग धारण करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज दूसरों की बातों पे भरोसा कदापि न करिएगा। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत 62। धनु राशि, रुके कार्य बन जाएंगे, परेशान कतई ना होइएगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे। शिक्षा क्षेत्र में कुछ बहुत सकारात्मक है। आज दाम्पत्य जीवन की स्थिति अच्छी होने की वजह से कार्य क्षेत्र में भी सकारात्मक ऊर्जा रहेगी। धन की स्थिति अच्छी आएगी। आज जो प्रमोटर्स हैं आपके, आज जो बॉसेज आपके हैं वो भी आप पर आज भरोसा करेंगे। कुछ बहुत सकारात्मक ऊर्जा आपको स्वतः प्राप्त हो रही है। यह आपके लिए एक बड़ी सौगात है। आप पर किसी तरह के दुराव की आवश्यकता नहीं, किसी तरह की चिंता की आवश्यकता नहीं। भरोसा बढ़ेगा, परेशानियों का अंत होगा। आज का दिन धनुराशि वालों के लिए बहुत सकारात्मक ऊर्जा का रहेगा। कुछ बड़ी भारी भरकम स्थिति आपकी आज बनने जा रही है और यह आपके लिए एक बहुत बड़ा सौगात होगा। धनुराशि वालों के लिए कार्यक्षेत्र में दबदबा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में शुभता मिलेगी। आज लव लाइफ की स्थिति भी बहुत अच्छी है। आज नई शुरुआत हो सकती है। संतान सुख दिखाई देता है आज दाम्पत्य जीवन वालों में। धनुराशि के लिए आज शिक्षा के मामले में भी जो शुभता थी वो शाम तक बनी रहेगी। स्वास्थ्य की स्थिति, आंख और दांत में समस्या हो सकती है। आज कुछ मानसिक परेशानी भी रहेगी। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिएगा।
ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बहुत शुभ सोच के साथ, सकारात्मक सोच के साथ क्या नहीं करना आज। आज दूसरों पर भरोसा कदापि नहीं करना है। ऑरेंज कलर शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, दिन अच्छा रहेगा, आपके ख्वाब पूरे होंगे, परेशानियों का अंत होगा, तनाव दूर होगा, कुछ विशेष लाभ मिलेगा। मकर राशि वालों के लिए परेशान एकदम ना होइएगा, किसी तरह की चिंता की आवश्यकता नहीं है। कुछ परेशानी थी जो पढ़ाई के साथ दूर हो रही है। बॉसेस प्रसन्न, टीचर प्रसन्न और हर प्रकार की शुभता मिलती जा रही है, हर प्रकार की शुभता। आपके दोस्त आज बहुत करीब से आपको मदद करेंगे, आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। कदापि चिंता मत करिएगा, यही आपके लिए सबसे सकारात्मक ऊर्जा है। आज मानसिक शांति मिलेगी, कुछ तनाव था वो दूर हो जाएगा, लाभ के बड़े अवसरों की प्राप्ति होगी। धन की स्थिति बहुत अच्छी है। आज आपके साथ कुछ बहुत सकारात्मक होगा। मकर राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में शुभता मिलेगी। पति पत्नी के बीच संतान की सुख की अभिवृद्धि दिखाई देती है। आज मकान का सुख मिल जाएगा, वाहन का सुख रहेगा आज का दिन। लव लाइफ की स्थिति भी अच्छी रहेगी। आज शादी की चर्चा जरूर कर सकते हैं और यही आपके लिए सबसे बड़ा सकारात्मक पॉइंट होगा। स्वास्थ्य बेहतरीन है, परेशानियों का अंत हो रहा है, किसी तरह की चिंता की आवश्यकता नहीं है। आज कुछ रुके कार्य भी बन जाएंगे। लव लाइफ वहाँ भी बम बम है। उपाय अब बता देते हैं मकर राशि वालों के लिए। आज ब्लैक कलर पहन लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज माता पिता को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत 67। कुंभ राशि, आज का दिन कुंभ राशि वालों के लिए नए सौगात लेकर के आ रहा है। परेशानियों का अंत होगा, पढ़ाई में आज मन लगेगा। विद्यार्थियों के लिए नए सौगात की स्थिति, अर्थात कहीं नई जगह एडमिशन, कोई खुशखबरी, कोई रिजल्ट का पॉजिटिव होना इत्यादि इत्यादि। आज का दिन करियर की स्थिति में प्राइवेट सेक्टर, सरकारी क्षेत्र और बिजनेस तीनों में धन की स्थिति बैलेंस रहेगी। पैसे के मामले में आज का दिन बहुत सकारात्मक है। पैसा आपके पास चलकर आ रहा है और रुके धन की प्राप्ति भी संभव है। अगर आप कंवारे थे तो आज शादी तय होने की संभावना भी बनती है। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच तनाव खत्म हो रहा है, परेशानियों का अंत हो रहा है, अपने आप कोई रिजल्ट पॉजिटिव हो रहा है। आज का दिन कुंभ राशि वालों के लिए कुछ और सौगात लेकर आएगा, जैसे लव लाइफ में शादी की चर्चा और स्वास्थ्य में शुभता। आज उपाय क्या करना चाहिए आपको कुंभ राशि वालों को? आज का दिन भगवान सूर्यदेव का ध्यान करना है हाथ जोड़ करके, और उन्हें मन ही मन प्रणाम कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, किसी से झगड़ा नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 64। अब बात कर लेते हैं चलते चलते अंतिम राशि मीन की। भैया मीन राशि वालों को आज पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। शिक्षा में कहीं से भी स्थिति आपकी ठीक नहीं आ रही। शिक्षा के मामले में कुछ बहुत सकारात्मक होने जा रहा है। शिक्षा क्षेत्र में परेशानियां आ सकती हैं। आपके लिए कुछ अनावश्यक उलझन बढ़ रही है। आप पर भरोसा करना होगा। कुछ बहुत पॉजिटिव होने वाला है और यही आपके लिए एक बहुत बड़ी सकारात्मक ऊर्जा लेने जा रही है। मीन राशि वालों के लिए सबसे बड़ी परेशानी जो थी वो पूर्णतया दूर होने जा रही है। क्या? व्यापारिक दृष्टिकोण से धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी आज। दोस्तों का मदद मिलने वाला है आज। सरकारी मशीनरी से कुछ विशेष लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में शुभता की वृद्धि होगी। पति पत्नी के बीच तनाव खत्म होगा। आज संतान के विषय में कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। लव लाइफ के लिए परेशानी आ सकती है। लव लाइफ में कोई मित्र धोखा दे सकता है। दोस्त ही आज आपके काम बिगाड़ सकता है। उपाय क्या करना चाहिए बताएंगे। स्वास्थ्य के मामले में घुटने की तकलीफ, हड्डियों की तकलीफ और शुगर थोड़ा सा फ्लैक्चुएट कर सकता है। प्रयोग के तौर पर आज का दिन बेहतर करने के लिए हल्दी का टीका अपने नाभि पर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज मीन राशि वालों को ज़्यादा दूसरे के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। लाल रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अब बात कर लेते हैं आज के भाग्याक्षर की, आइए जानते हैं। मेष राक्षर, वृषभ छोटा ऊ, मिथुन वाक्षर, कर्क ना, सिंह ता अक्षर, कन्या छोटा ऊ, तुला छोटी ई अक्षर, वृश्चिक भा, धनु ध अक्षर, मकर टा, कुंभ चा अक्षर, मीन दा। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं। इन्हीं को आप सादे चौक और कागज पर लिख करके रख लीजिएगा। सकारात्मक स्थिति, अद्भुत स्थिति, सोच भी नहीं सकते, कल्पनाओं से परे, कल्पनाओं से परे। और यही आपके लिए सबसे बड़ी मजबूत स्थिति रहेगी। चलिए अब हम आपको बताते हैं आज का सक्सेस की। तीन बार सांस झटके से छोड़ना है।
ऐसे कपालभाति की तरह। त्रीम बोलना है, T T R E E M, त्रीम, बस इतना सा करिए और शुभता का आनंद उठाइए। मित्रों, आप हमसे अगर कंसल्टेंसी चाह रहे थे तो आज का दिन और बचा है रात 12 बजे तक। तारीख हमारे अकाउंट में फीस आने की तारीख 25 अप्रैल हो, तो आप एक 50% डिस्काउंट पा रहे हैं कंसल्टेंसी के लिए। और मैं उन समस्त माताओं पिताओं से मैं अनुरोध करता हूं जिनके बच्चों के करियर को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। इस लॉकडाउन में मैंने बहुत लोगों का निःशुल्क जो मैं कार्यक्रम करता हूं 10:30 बजे अपने फेसबुक पेज आचार्य संतोष संतोषी पेज पर, बहुत सारे बच्चों के क्वेरीज़ को सॉल्व किया कि उनके लिए कौन सी दिशा करियर की सबसे बेस्ट होगी। आप अगर उसी का वेट कर रहे हैं तो मत करिए वेट प्लीज़। एक कुंडली का मात्र 1700 रुपया पड़ता है, जिसमें मैं टैक्स भी देता हूँ 18% जीएसटी। आप 5100 रुपये तीन कुंडली के लिए, किसी के भी तीन कुंडली के लिए आप संपर्क करके जमा कर लीजिए। नंबर आपके सामने चल रहा है। सिर्फ आज का दिन अंतिम दिन है इस बम्पर छूट का, <laughs> कोरोना छूट का लाभ लेने का। Thank you so much प्यार बनाए रखने के लिए। कल, कल फिर आएंगे। और Astro Experiment एक नया कार्यक्रम है, सजेस्टेड वीडियो में आप उसका लिंक देख सकते हैं, क्लिक कर लीजिएगा, फायदा होगा। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे।